आज स्टार्ट करते हैं elimination of null production from the given C F G. तो यहाँ पे आपके पास कुछ cfg given होगा, उन cfg में से आपको नल प्रोडक्शंस को सिंपली अलग करना है। तो देखिए क्या तरीका है, जैसे ये क्वेश्चन है, यहाँ पे ये नल कंटेन कर रहा है प्रोडक्शंस, तो ऐसे प्रोडक्शंस को हमें एलिमिनेट करना है। तो स्टेप वन, जो जो प्रोडक्शंस में नल कंटेन हो रहा है उन प्रोडक्शंस को सबसे पहले लिख लीजिए। तो देखिए the production that contains null, तो यहाँ पे नल है तो यहाँ से मिल जाएगा ए कंटेन्स नल, ये हमने लिख लिया, ये स्टेप वन हुआ, ये क्लियर। Now अब इन प्रोडक्शंस को आपको अलग करने हैं, तो करने कैसे हैं, तो यहाँ पे राइट साइड में जहाँ जहाँ A as a non terminal आ रहा है वहाँ पे नल पुट कर देना है और इस प्रोडक्शंस को अलग कर देना है। तो देखिए ये क्या बन जाएगा, तो जो रिड्यूस्ड cfg बनेगा आफ्टर नल एलिमिनेशन, तो ये हम मान लेते हैं जी वन ग्रामर, तो ये मिल जाएगा S small a capital A है। अब कैपिटल ए यहाँ पे नॉन टर्मिनल है, इस ए के प्लेस पे नल रख दीजिए, तो यहाँ से आपको मिल गया स्मॉल ए, ये सॉल्व हो गया। नेक्स्ट प्रोडक्शन है ए जनरेट्स स्मॉल बी, यहाँ पे कहीं पे कैपिटल ए नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये एज it is रहेगा। नेक्स्ट प्रोडक्शन है ए जनरेट्स नल, ये नल प्रोडक्शंस ये अलग हो जाएगा क्योंकि इसकी वैल्यू आपने सब्सटीट्यूट कर दिया है। तो ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। क्लियर। देखिए यहाँ पे नल है तो सबसे पहले ऐसे प्रोडक्शंस को अलग कर लीजिए, तो ये आपने लिख लिया। अब इस प्रोडक्शंस को अलग करने के लिए राइट साइड में जहाँ जहाँ कैपिटल एस है उसके प्लेस पे नल सब्सटीट्यूट कर दीजिए, तो ये बन जाएगा ए एस ए, और एस के प्लेस पे अगर नल हम रख दे तो यहाँ से मिल गया स्मॉल ए स्मॉल ए, ये सॉल्व हो गया। नेक्स्ट प्रोडक्शन है बी एस बी, अब यहाँ पे एस के जगह अगर हम नल रखें तो मिलेगा हमें बी और बी, तो दो स्मॉल बी मिल गए नाउ, और ये नल ये अलग हो जाएगा क्योंकि इसकी वैल्यू हमने एस के प्लेस पे सब्सटीट्यूट कर दिए है, तो ये आंसर आ गया। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे नल है, यहाँ पे नल है, तो पहला स्टेप यही कहता है कि उन प्रोडक्शंस को आइडेंटिफाई कीजिए जो नल कंटेन कर रहा हो। तो यहाँ से मिल जाएगा A contains null and then B contains null.
इतना क्लियर। अब इन प्रोडक्शंस को अलग करना है इस cfg से। तरीका क्या है कि राइट साइड में जहाँ जहाँ कैपिटल ए कैपिटल बी मिल रहा है उसके प्लेस पे नल को सिंपली सब्सटीट्यूट कर देना है, आंसर आ जाएगा। तो देखिए इन प्रोडक्शंस को अलग करने के बाद जो रिड्यूस cfg मिला that is let G one grammar, ये क्या बनेगा, S generate small a capital S। यहाँ पे ना ही तो कैपिटल ए है ना ही तो कैपिटल बी है, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये ऑलरेडी सॉल्व है। Next one is capital A capital B, ये प्रोडक्शन है। ए के प्लेस पे नल रखिए, क्या मिला, कैपिटल बी। बी के प्लेस पे नल रखिए, क्या मिला, कैपिटल ए। अब दोनों के प्लेस पे अगर नल रख दे तो क्या मिला, नल। इतना क्लियर। ये अलग हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा। Next production is D generates small b, इसमें ना ही तो कैपिटल ए है ना ही तो कैपिटल बी है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट ये रिक्वायर्ड आंसर नहीं हुआ क्योंकि यहाँ स्टिल नल है। अब इस प्रोडक्शंस को भी अलग करना है, तो देखिए अगेन आइडेंटिफाई कीजिए वैसे प्रोडक्शन जो नल को कंटेन कर रहा हो, तो ये आ गया। अब इसको भी अलग करना है, तो इसको अलग करने के लिए जहाँ जहाँ कैपिटल एस है उसके प्लेस पे नल सब्सटीट्यूट कर दीजिए। तो अगेन जो रिड्यूस cfg मिला, let's say G two grammar, तो ये मिलेगा small a capital S, S के प्लेस पे नल रखिए, स्मॉल ए मिला, ए बी, यहाँ कहीं कैपिटल एस नहीं है, एज it is आ जाएगा, कैपिटल बी कैपिटल ए, और ये null production ये अलग हो जाएगा। और next production is D generates small b, यहाँ भी कैपिटल एस नहीं है, तो यहाँ से हमने नल को तो अलग कर लिया। लेकिन अब एक और चीज़ समझिएगा, स्ट्रिंग जनरेशन हमेशा स्टार्ट सिंबल से होता है, ये चीज़ आपको मालूम है। अब पहला प्रोडक्शन अगर हम लें S generate small a capital S, या फिर एस जनरेट स्मॉल ए, या फिर S generate capital A capital B, या फिर एस जनरेट कैपिटल ए, या फिर एस जनरेट कैपिटल बी। अब ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे इस डी की कोई आवश्यकता पड़ रही है, इस पूरे में डी कहीं पे है ही नहीं, तो ये स्मॉल बी हम रिप्लेस कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि डी होना तो चाहिए तब तो उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो ये बेचारा फ्री फोकट का यहाँ है, इसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। तो ये हमारे कहलाएंगे यूजलेस प्रोडक्शन, और यूजलेस है तो बाहर कीजिए, तो इस प्रोडक्शंस का भी रहना कोई मतलब का नहीं है, इसको बाहर कर दिए। अब एक और चीज़ समझिए, यहाँ पे है भैया कैपिटल ए कैपिटल बी, इस ग्रामर में कैपिटल ए क्या नॉन टर्मिनल ऐसा है क्या, ए का कोई भी प्रोडक्शन दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसको रिप्लेस ही नहीं कर पाएंगे तो कोई स्ट्रिंग जनरेशन ही नहीं होगा। तो ऐसे प्रोडक्शंस का भी कोई मतलब नहीं है जिससे स्ट्रिंग जनरेशन ना हो पाए।
ये भी कोई मतलब का नहीं है। यहाँ अगेन ए के कोई प्रोडक्शन नहीं है, बी के कोई प्रोडक्शन नहीं है, तो इसको भी उठा के अलग कर दीजिए, ये भी यूजलेस बन गया। तो now final answer जो रिड्यूस्ड सी एफ जी मिला that is S generate small a capital S और स्मॉल ए, ये हमारा फाइनल आंसर बन गया। अब देखिए अगर हम स्ट्रिंग जनरेट करना चाहते हैं तो इस एस को हम रिप्लेस कर सकते हैं स्मॉल ए से, स्ट्रिंग मिल गया ए ए। अगर हम इसको यूज़ करें तो स्ट्रिंग मिल गया स्मॉल ए, तो दोनों यूजफुल प्रोडक्शन है। तो ये हमारा फाइनल आंसर आ गया। क्लियर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे नल कंटेन कर रहा है तो उन प्रोडक्शंस को आइडेंटिफाई कीजिए जो नल कंटेन कर रहा है। तो ए कंटेन्स नल, ये आइडेंटिफाई हो गया। अब इस प्रोडक्शंस को अलग करने के लिए राइट साइड में जहाँ भी कैपिटल ए आ रहा है उसके प्लेस पे नल सब्सटीट्यूट कर दीजिए। तो जो सिंप्लीफाइड सी एफ जी मिलेगा, सपोज जी वन, ये मिल जाएगा S generate small a small a capital B, कहीं पे कैपिटल ए नहीं है। नेक्स्ट प्रोडक्शन देखिए, small b capital B small b, again कहीं पे कैपिटल ए नहीं है। Next production A contains null, ये रिमूव हो गया। Next production A small a, A के प्लेस पे नल रखिए, क्या मिल जाएगा स्मॉल ए। इतना क्लियर। अब देखिए यहाँ पे है S generates small a small a capital B, और अगर हम बी को रिप्लेस करें तो बी को हम रिप्लेस कर सकते हैं कैपिटल ए स्मॉल ए से, और फिर ए प्रोडक्शंस का यूज़ हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे ए हमारा क्या हो गया, यूजफुल सिंबल हो गया, तो ये हमारा फाइनल आंसर बन गया। क्लियर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ नल है, यहाँ नल है, इन प्रोडक्शंस को लिख लीजिए। तो सी कंटेन्स नल, यहाँ से मिल गया डी कंटेन्स नल। इन दोनों प्रोडक्शंस को अलग करने हैं, तो इसको अलग करने के लिए राइट साइड में सी और डी के प्लेस पे नल पुट कर दीजिए। तो जो रिड्यूस सी एफ जी मिलेगा, let's say G one grammar, ये मिलेगा S generate A B C D, इस सी के प्लेस पे नल रखिए, मिल रहा है ए बी डी, इस डी के प्लेस पे नल रखिए, मिल रहा है ए बी सी, और इस दोनों सी डी के प्लेस पे नल रखिए, मिल रहा है ए बी। ये सॉल्व हो गया। Next production is A generate capital C capital D small a, C के प्लेस पे नल रखिए डी ए, डी के प्लेस पे नल रखिए सी ए, और सी डी दोनों के प्लेस पे नल रखिए तो स्मॉल ए, ये सॉल्व हो गया। Next production is Capital C small b, इस सी के प्लेस पे नल रखिए स्मॉल बी, ये सॉल्व हो गया। Next one is C generate small a, कहीं पे कैपिटल सी कैपिटल डी नहीं है। Next production is B D, D के प्लेस पे नल रखिए स्मॉल बी, ये सॉल्व हो गया और ये दोनों प्रोडक्शंस रिमूव कर दिए। इतना क्लियर। Now अब स्टार्ट सिंबल में देखिए ए बी सी डी सारे नॉन टर्मिनल है, तो ये हमारा फाइनल आंसर बन जाएगा। क्लियर। देखिए नेक्स्ट वन is, यहाँ पे नल है, यहाँ पे नल है, तो ऐसे प्रोडक्शंस को अलग करने हैं, तो इसको लिख लीजिए A contains null, then B contains null, और इन प्रोडक्शंस को अलग करने के लिए जहाँ भी ए और बी आ रहा है राइट साइड में उसके प्लेस पे नल सब्सटीट्यूट कर दीजिए। तो जो हमारा रिड्यूस्ड ग्रामर मिलेगा, सपोज जी वन ग्रामर, ये बनेगा, पहला प्रोडक्शन है S generate A B A C, A के प्लेस पे नल रखिए मिल गया बी ए सी, बी के प्लेस पे नल रखिए मिल गया ए ए सी, अब इस ए के प्लेस पे नल रखिए मिल गया ए बी सी, अब इस ए बी के प्लेस पे नल रखिए मिल गया ए सी, अब इस बी ए के प्लेस पे नल रखिए मिल गया ए सी, ए सी हम लिख चुके हैं। नाउ अब इस ए ए के प्लेस पे नल रखिए मिल गया बी सी, अब इस तीनों ए बी ए के ऊपर नल रखिए तो क्या मिल गया सी। इतना क्लियर, ये सॉल्व हो गया। Next one is A generate small a capital A, A के प्लेस पे नल रखिए मिल गया स्मॉल ए, ये नल अलग हो जाएगा। Next production is small b capital B, इस बी के प्लेस पे नल रखिए स्मॉल बी मिल गया, ये नल अलग। Next one is C generate small c. देखिए हालांकि सारे क्वेश्चंस में हमें सिर्फ नल प्रोडक्शंस को अलग करने को कहा गया है, बट अगर रिडक्शंस के क्वेश्चंस आते हैं तो यहाँ पे एक प्रोडक्शन कंटेन है कुछ इस तरीके से एस जनरेट कैपिटल सी, तो यहाँ पे ये non terminal generate single non terminal, तो ये प्रोडक्शंस कहलाते हैं यूनिट प्रोडक्शंस। तो हमें cfg में से यूनिट प्रोडक्शंस को भी अलग करने होते हैं, क्योंकि सिंपली एक नॉन टर्मिनल दूसरे नॉन टर्मिनल से रिप्लेस हो रहा है, इसका कोई सेंस नहीं है, ठीक है, स्ट्रिंग जनरेशन में। तो यहाँ पे ऐसे प्रोडक्शंस को भी अलग करने पड़ेंगे। तो देखिए यहाँ पे single non terminal generate single non terminal, इसको हम कैसे अलग करते हैं, तो सी के प्रोडक्शन है स्मॉल सी, यहाँ पे सी सॉल्व है ऑलरेडी, यहाँ पे कोई यूनिट प्रोडक्शन नहीं कंटेन कर रहा है, तो इसको अलग कर दीजिए। और ये था C generate small c, C के प्लेस पे लिख दीजिए स्मॉल सी, यहाँ भी कैपिटल सी है, स्मॉल सी स्मॉल सी, Small c small c small c small c, और ये अलग हो जाएगा। क्लियर? तो ये तरीका है यूनिट प्रोडक्शंस को भी अलग करने का। हालांकि इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो रहेगा एलिमिनेशन ऑफ यूनिट प्रोडक्शंस, तब वहाँ पे और डिटेल में इसको समझेंगे। ठीक है, तो I hope कि ये सारे क्वेश्चंस देखिए now I hope कि elimination of null production from given C F G ये क्लियर हो, और अगर कोई डिफिकल्टीज गया हो तो आप क्लियर कर सकते हैं बिल्कुल। और ये सारे क्वेश्चंस अब आप लोग ट्राई कीजिए, I hope कि ईजिली बन जाए। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड से भी शेयर कीजिए। ठीक है, thank you.